Determined Mathematics classes. Join for learning in your way.
Channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। Hello friends, welcome to my channel. इससे पहले मैंने इतिहास से संबंधित, बिहार से जो भी संबंधित इतिहास था उससे रिलेटेड मैंने नौ वीडियो का एमसीक्यू पहले ही अपलोड कर दिया है। आज मैं बिहार की राज्य व्यवस्था से संबंधित क्वेश्चन का शुरुआत करने जा रहा हूँ। ये लगभग इम्पोर्टेंट क्वेश्चन डेढ़ सौ ही मैं बनाऊँगा, ठीक है। डेढ़ सौ क्वेश्चन जो इम्पोर्टेंट है वो मैं बनाने जा रहा हूँ। तो ठीक है, जिन फ्रेंड्स ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लें ताकि आपको न्यू अपडेट मिलते रहे। साथ ही साथ मैंने बीपीएससी के लिए जिनका सब्जेक्ट ऑप्शनल में इंडियन पॉलिटी है उसका भी क्लास मैंने शुरू किया है और वीडियो एक अपलोड किया है, और भी वीडियो आते रहेंगे, आप उससे देखें और अपना फीडबैक दें कि आखिर कैसा है, ठीक है। तो चलिए अब शुरू करते हैं। बिहार में कौन से स्थान पर महात्मा बिहार में कौन से स्थान पर महात्मा गांधी ने सत्याग्रह किया था? चंपारण, वैशाली, पटना या पाटलिपुत्र? बिहार में कौन से स्थान पर महात्मा गांधी ने सत्याग्रह किया था? तो ये चंपारण में किया था। बिहार की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन? श्यामा सिन्हा, तारक तारकेश्वरी सिन्हा, राबड़ी राबड़ी देवी, राम दुलारी सिन्हा। तो आंसर होगा राबड़ी देवी। बिहार से राज्यसभा के लिए कितने सदस्य चुने जाते हैं? बाईस, सोलह, अठारह या बीस? तो होगा आंसर क्या? राज्यसभा के लिए सोलह। बिहार में प्रथम स्वतंत्र मुख्यमंत्री कौन थे? महा माया प्रसाद सिन्हा, भोला प्रसाद शास्त्री, सतीश प्रसाद सिन्हा या बाबू जगजीवन राम? तो स्वतंत्र मुख्यमंत्री थे माया महामाया प्रसाद सिन्हा। बिहार विधानसभा में कितने सीटें अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित किए गए थे? अड़तीस, सैंतीस, उनचालीस या अड़तालीस? तो आंसर होगा अड़तीस। सदाकत आश्रम किस राजनेता से संबंधित है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जाकिर हुसैन, महात्मा गांधी या सरदार वल्लभ भाई पटेल? तो सदाकत आश्रम जो संबंधित है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद से। नेक्स्ट है, बिहार में पहली बार निर्वाचित लोकप्रिय सरकार कब बनी? उन्नीस सौ सैंतालीस में, उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में, उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में, उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में। तो आंसर होगा उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में। बिहार का पहला हरिजन मुख्यमंत्री कौन है? भोला पासवान शास्त्री, रणधीर वर्मा, महामाया प्रसाद सिन्हा या अब्दुल गफूर? तो बिहार का पहला हरिजन मुख्यमंत्री जो थे भोला पासवान शास्त्री थे। बिहार में कुल लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र कितने हैं? चौवन, अड़तालीस या चालीस? तो लोकसभा सीट जो है बिहार में वो चालीस है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब देखते हैं, दिल्ली की राजगद्दी पर बैठने वाला पहला बिहारी कौन था? शेरशाह सूरी, गुरु नानक, बाबू कुंवर या बल, बलिराम भगत? तो आंसर होगा दिल्ली की राजगद्दी पर बैठने वाला पहला बिहारी जो था शेरशाह सूरी।
अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार विधानसभा में कितने सदस्य हैं? बिहार विधानसभा में कितने सदस्य हैं? 324, 243, 240 या 250? तो बिहार विधानसभा में दो सौ तैंतालीस सीट है फिलहाल, लेकिन झारखंड जब तक साथ में था तब बिहार में 324 सीट था विधानसभा का। तो आंसर यहाँ पे 243। दल बदल के कारण चार वर्षों के अंदर आठ सरकार किस प्रदेश में बनी थी? बिहार, आंध्र प्रदेश, मद्रास, कोलकाता। तो आंसर बिहार। नेक्स्ट देखते हैं, बिहार विधान परिषद के सदस्यों की संख्या कितनी होती है? तो छियानवे, पचहत्तर, चौंसठ या चौरासी, नहीं अभी कितनी है? तो पचहत्तर। इनमें से कौन सा घोटाला लालू प्रसाद के मुख्यमंत्री काल में बिहार में नहीं हुआ था? शेयर घोटाला, चारा घोटाला, भूमि घोटाला, कोलतार घोटाला। तो वो शेयर घोटाला लालू जी नहीं कर पाए थे। बिहार के प्रथम राज्यपाल कौन थे? मोहम्मद यूनिस, डॉक्टर जाकिर हुसैन, जयराम दास दौलत राम, इनमें से कोई नहीं। तो बिहार के प्रथम राज्यपाल जयराम दास दौलत राम थे। देवकांत बड़ुआ कांग्रेस अध्यक्ष बनने से पहले किस प्रदेश के राज्यपाल थे? बिहार, गुजरात, केरल, उत्तर प्रदेश। तो ये कभी बने थे तो ये बिहार के ही। सन उन्नीस सौ चौहत्तर में बिहार के साथ साथ किस अन्य प्रदेश के आंदोलन पर गतिविधियां उभरी थी? गुजरात, केरल, उत्तर प्रदेश या राजस्थान? तो आंसर होगा गुजरात। वह प्रथम बिहारी जो सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश बने थे? सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा, भुवनेश्वर प्रसाद सिन्हा, सच्चिदानंद सिन्हा या श्री कृष्ण सिंह? तो होगा answer Bhubaneswar Prasad Sinha. Next question है, पटना उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? 1912, 1914, 1915 या 1916? तो पटना उच्च न्यायालय की स्थापना 1916 में हुई थी। चौसा का युद्ध कब हुआ था? सन पंद्रह सौ तीस, पंद्रह सौ तेईस, पंद्रह सौ बीस, पंद्रह सौ छत्तीस। तो दोस्तों इसमें कोई भी ऑप्शन सही नहीं है, इसके लिए मैं माफ़ी मांगना चाहूँगा क्योंकि क्वेश्चन सही नहीं है। तो चौसा का युद्ध जो हुआ था पंद्रह सौ उनचालीस के बीच, उनचालीस में। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, चौसा किस प्रदेश में है? बिहार, ओडिशा, पंजाब या गुजरात? तो आंसर होगा बिहार प्रदेश में। राज्य की कार्यपालिका शक्ति निहित होती है राज्यपाल में, मुख्यमंत्री में, मंत्रिपरिषद में, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो राज्य की कार्यपालिका शक्ति निहित होती है राज्यपाल में। बंगाल विभाजन के बाद 1912 में पटना संयुक्त बिहार, उड़ीसा तथा आज़ादी मिलने के बाद कौन से राज्य की राजधानी ये बना? तो बिहार की राजधानी बना, है ना दोस्तों। नेक्स्ट देखते हैं, राज्य प्रशासन का वैधानिक प्रधान होता है मुख्यमंत्री, राज्यपाल, मंत्री, उपयुक्त में कोई नहीं। तो क्वेश्चन वही है राज्यपाल।
राज्यपाल की पद पर नियुक्ति के लिए योग्यता या अर्हता है, वह भारत का नागरिक हो, 35 वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो, वह लाभ के किसी पद पर आसीन नहीं हो। उपयुक्त में से सभी, तो आंसर उपयुक्त में से सभी होगा। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार किस राजनीतिक दल के नेता हैं? जनता दल यूनाइटेड, भारतीय जनता पार्टी, कांग्रेस या आम आदमी पार्टी? तो वेल नोन है जनता दल यूनाइटेड। राज्य के राज्यपाल को उसके पद से हटाने की शक्ति प्राप्त है प्रधानमंत्री को, राष्ट्रपति को, भारत के गृह मंत्री को, राज्य के मुख्यमंत्री को। तो आंसर क्या होगा? भारत के राष्ट्रपति ही हटा सकते हैं राज्यपाल को। राज्य के राज्यपाल को किसे नियुक्त करने की शक्ति प्राप्त है? राज्य की महाधिवक्ता, अधीनस्थ न्यायालयों के न्यायाधीशों की, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष तथा सदस्यों की, उपयुक्त में से सभी को। तो राज्यपाल इन सभी को नियुक्ति करते हैं। बिहार का ऐसा कौन सा मुख्यमंत्री है जो तीन बार मुख्यमंत्री के पद पर रह चुके हैं? भोला पासवान शास्त्री, सतीश प्रसाद सिंह, माया, माया प्रसाद सिन्हा, रामदयालु सिंह। तो ऑप्शन में से यदि तीन बार कहा जाए तो भोला पासवान शास्त्री होंगे। हमारे नीतीश कुमार जो मुख्यमंत्री हैं पाँच छः बार बन चुके हैं। तो नेक्स्ट देखते हैं, बिहार के 2016 में मुख्यमंत्री कौन थे? नीतीश कुमार, लालू प्रसाद यादव, केदार पांडे या जगन्नाथ मिश्र। तो बिहार के 2016 में मुख्यमंत्री कौन थे? नीतीश कुमार। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राज्य के राज्यपाल को उसकी पद एवं गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है? मुख्यमंत्री, राष्ट्रपति, राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश या प्रधान प्रधानमंत्री। तो आंसर होगा राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री अपना इस्तीफा सौंपता है प्रधानमंत्री को, विधानसभा के अध्यक्ष को, राज्यपाल को या राष्ट्रपति को? आंसर होगा राज्यपाल को। राज्यपाल अपना इस्तीफा सौंपता है राष्ट्रपति को, प्रधानमंत्री को, देश के गृह मंत्री को या मुख्यमंत्री को? तो राष्ट्रपति को। बिहार के सबसे पहले मुख्यमंत्री कौन थे? श्री कृष्ण सिंह, भोला पासवान, दरोगा राय, दीपनारायण सिंह। श्री कृष्ण सिंह। राज्य के विधानमंडल के अंग होते हैं राज्यपाल, विधान परिषद, विधानसभा या उपयुक्त सभी। तो आंसर होगा उपयुक्त सभी। बिहार में सबसे अधिक कालावधि वाले मुख्यमंत्री कौन थे? डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह, सतीश प्रसाद सिंह, महामाया प्रसाद सिन्हा या बिंदेश्वरी दुबे। तो सबसे अधिक समय तक रहे थे डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह। बिहार विधानमंडल में सम्मिलित है, फिर से वही क्वेश्चन रिपीट हो गया है, राज्यपाल, विधान परिषद, विधानसभा या उपयुक्त सभी। तो आंसर होगा उपयुक्त सभी। बिहार के विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? रामदयालु सिंह, हरहरी सिंह, रामसुंदर दास या विनोदानंद झा? तो आंसर है रामदयालु सिंह। संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार बिहार में द्विसदनात्मक विधानमंडल की व्यवस्था की गई? अनुच्छेद एक सौ संतानवे, एक सौ अड़सठ, एक सौ उनहत्तर या एक सौ सत्तर? तो आंसर होगा एक सौ उनहत्तर के तहत द्विसदनात्मक विधानमंडल की व्यवस्था की गई। बिहार विधान परिषद की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? राजेश्वरी देवी, मीरा कुमार, राबड़ी देवी या कोई नहीं? तो आंसर है राजेश्वरी देवी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राज्य के विधान परिषद की अवधि कितने वर्षों की होती है? छः वर्ष, पाँच वर्ष, चार वर्ष, उसका विघटन नहीं होता है। तो विधान परिषद और केंद्र में राज्यसभा, इसका विघटन कभी नहीं होता है, ये चिरस्थायी है, इसका विघटन नहीं होता है। प्रत्येक दो साल पे एक तिहाई सदस्य इसके हट जाते हैं, लेकिन ये कभी विघटित नहीं होता है। बिहार विधान परिषद के प्रथम सभापति कौन थे? राजीव रंजन प्रसाद सिंह, देवेंद्र देवेश चंद्र ठाकुर, अरुण कुमार या केदारनाथ पांडे? तो आंसर होगा राजीव रंजन प्रसाद सिंह। वह भारतीय नागरिक राज्य की विधान परिषद का सदस्य बन सकता है जिसकी आयु कम से कम हो पच्चीस वर्ष हो, तीस वर्ष हो, पैंतीस वर्ष हो या इक्कीस वर्ष हो। तो आंसर है तीस वर्ष हो। बिहार राज्य आयोग की प्रथम अध्यक्ष कौन थे? मंजू प्रकाश, जगन्नाथ राय, राजेश राम, हरिनारायण चौधरी। तो आंसर है मंजू प्रकाश। राज्य के उच्च न्यायालय के संबंध में कौन सा कथन सही है? उसके आरंभिक क्षेत्राधिकार में संविधान की व्याख्या तथा नागरिकों की सुरक्षा संबंधी मामले आते हैं। अपील क्षेत्राधिकार के अंतर्गत उच्च न्यायालय मूल रूप से एक अपील सुनने वाला न्यायालय होता है। प्रशासकीय क्षेत्राधिकार में राज्य के सभी अधीनस्थ न्यायालयों का निरीक्षण तथा नियंत्रण शामिल है। उपयुक्त में सभी। तो आंसर है उपयुक्त में सभी। बिहार के पटना शहर के उच्च न्यायालय के प्रथम भारतीय मुख्य प्रमुख न्यायाधीश कौन है? प्रथम भारतीय यहाँ कहा जा रहा है, आगे क्वेश्चन और मिलेगा। सर सैयद फजल अली, रेखा मनोहर लाल दोषित, जयराम दास या श्री अभयानंद। आंसर होगा सर सैयद फजल अली। नेक्स्ट है, बिहार के पटना शहर के पटना उच्च न्यायालय की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश कौन थी? न्यायमूर्ति सुश्री रेखा मनोहर लाल दोषित, रोज मिलियन मैथ्यू, अन्ना चांडी या वनीता राय। आंसर होगा न्यायमूर्ति सुश्री रेखा मनोहर लाल दोषित। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है? महाधिवक्ता, एडवोकेट एडवोकेट जनरल, महान्यायवादी, राज्यपाल, राज्य का विधि मंत्री।
तो प्रथम विधि अधिकारी यही होता महाधिवक्ता। बिहार में राष्ट्रपति शासन प्रथम बार कब लागू किया गया था? 26 जून उन्नीस सौ अड़सठ को, 4 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को, 26 जून उन्नीस सौ बहत्तर को या 9 जुलाई उन्नीस सौ बहत्तर को? आंसर है 26 जून उन्नीस सौ अड़सठ को। बिहार के पटना शहर के उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? वहाँ पे भारतीय था, यहाँ पे सिर्फ मुख्य न्यायाधीश है तो कोई अंग्रेज होगा ये। Sir Edward Chamyar, sir Syed Azal Fazal Ali, Jairam Das या हरि सिंह। भारतीय कहे तो सर सैयद फजल अली, या सिर्फ कहे बिना भारतीय लगाए हुए तो सर एडवर्ड चाम्यार। ठीक है, पटना उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश था। तो आज राज्य व्यवस्था से रिलेटेड, बिहार के राज्य व्यवस्था से रिलेटेड मैंने 50 क्वेश्चन का एमसीक्यू अपलोड कर दिया है। साथ ही साथ बिहार से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चनों का वन लाइनर क्वेश्चन का मैंने pdf भी इस वीडियो के लिंक में दे दिया है।